प्लिस्टोर अकाउंट कभी और कैसे क् grow up हो सकता है आज मैं आप लोग को एक ऐसे हE INCIDENT के बारे में बताने जारें हाइ गाईज मेरा नाम ही क्रिपेश आद्वानी और आज मैं आप लोग को एक ऐसे INCIDENT के बारे में बता हूंँ गा जो एक अकाउंट था जो चार साल पुराना था जिस पे एक मिलियन के ऊपर डाउनलोड थे और वो अचानक से सस्पेंड हो गया उस इंसिदेंट के बारे में मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं और यह मेरा इंसिदेंट निये यह किसी और का इंसिदेंट है तो ज़रूर ही निये कि हमेशा हम लोग हमारी गलतियों से ही सीखें कभी कबार हमें किसी और की मिस्टेक से भी सीख लेना चाहिए जबी भी हमें चांस मिले यही एक इंसिदेंट है जो हमें काफी कुछ शायद से सिखा जाए तो मैं आप लोग को इस इंसिदेंट के बारे में बताता हूं तो यह इंसिदेंट है पैबलो A. मार्टिनीस के बारे में मैं जानता हूं मैंने नेम मोस्ट प्रोबबली गलती प्रनंस किया होगा and I'm sorry for that but हम लोग नेम को छोड़ते हैं हम लोग कहानी को पकड़ते हैं हम लोग इंसिदेंट को पकड़ते हैं कहानी निये इंसिदेंट है कि क्या हुआ है अक्चुल में So 24 December को इनको एक मेल आता है जिसमें लिखा लेता है कि आपको लोग का जो आपका जो डेवलेपर अकाउंट है आपकी कमपणी का जो डेवलेपर अकाउंट है उसको टरमिनेट कर दिया गया है due to violation of associated accounts associated accounts में वाइलेशन के वज़े से इसको टरमिनेट कर दिया गया है So उनको लगा यार कोई वर्निंग में को आज तक मिली नहीं है कि कोई मेरे अप कोई टाम नेट हुआ नहीं है मेरे प्ले स्टोर अकाउंट पर तो यह क्यो हुआ मेरे साथ उन्होंने इसके रिगार्डिंग एक एमेल अपील करी जैसे कि आप सब लोग को पता है कि अपील का एक फॉर्म रहता है जहां पर आप लोग करते है विदिन थाउजन वर्ट्स कि आप लोग के आपको क्यों वापस से रिइंस्टेट करना चाहिए अगर करें तो सो आफ्टर दाट 25 दिसमबर को उनको अपील करी वापस से रिपलाय आया वो यह आया कि आप लोग का अप लोग का आप लोग का अकाउंट वापस से रिंस्टेट नहीं हो सकता है अब एक question यहाँ पर यह उठता है कि 25th December जो है Christmas की date Christmas की date को उनको mail आता है कि आपके app को वापस से range date नहीं किया जाएगा So एक question यह उठता है कि who is the one who is checking कि Christmas की दिन Christmas की दिन कौन है जो आपके app के reviews को check कर रहा है क्या वो सही में manual process हो रहा है या सही में वो automated है हो सकता है वो manual हो सकता है वो automated हो so उन्होंने इसके फिर से अपील करी और जो उन्हें वापस से response मिला वो काफी templated answers देते हैं जैसे आप लोगो पता है कि Google Play आप लोगो काफी Google support team में आप लो ओने आप लोगो पृष्ट करें नहीं मिलते हैं तो सही में कोई प्रोसेस हो रहा है या स्किस कोई automated box पर कॉपी-पेस्ट कर गे टैमप्रेट आप लोगोंने वाली यह है कि उन्होंने पता है कि उन्होंने पता है कि उनका 1st August को अगस्त के महिने में प्रिवियस यर 2018 में उनका जो परस्नल अकाउंट था वो सस्पेंड हो गया था उसको टर्मिनेट कर दिया गया था और उन्होंने ऐसा बताया है कि वो अकाउंट उन्होंने काफी टाइम से यूज नहीं किया था उसमें काफी पुराने आपस थे उनके का कर दिया था तो इस सारे इंसिडेंट से हमें एक यह चीज तिखने को मिलती है कि नो वन इस सेफ उन प्ले स्टोर आपके अकाउंट को कभी भी टर्मिनेट किया जा सकता है तो जो भी अभी अपने आप्स डाल रहे हैं जो फुल टाइम जो इसमें जो मेरे जैसे लोग है उ अनफोर्चुनेटली तो मैंने जो इस से सीखाया मैंने सीखाया जैसे एड प्रेजेंट मेरी काफी सारी इंकम एड मॉप पे गूगल प्ले स्टोर बे डिपेंडेंट है तो इस साल मेरा यही में फोकस रहेगा कि मैंसे और डाइवसिफाई कर पा हूं अपनी दूसरी फील आप लोग भी इसको डाइवसिफाई करना स्टार्ट कर सकते हैं के रिगार्डिंग उन्होंने एक मीडियम पे एक आर्टिकल भी लिखा है और उस आर्टिकल का लिंक में नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा आप लोग चाहे तो वो से पढ़ सकते हैं काफी जैनुवरी 2019 को उस आपको रिंस्टेट कर दिया गया है और काफी डिप रिव्यू और काफी रिसर्च के बाद काफी जुगार लाने बाद भी पता चला है कि वस अकाउंट को इसले टर्मिनेट किया गया था क्योंकि उससे जो उनका परसनल अकाउंट था उसे टर्मिनेट कर दिया था जो उससे लिंक था मैंस हो सकता है कि उन्होंने कुछ आप शेयर करें में हो सकता है कि उन्होंने एक एक क्रेडिट कार्ड से पेमिن्ट करी हो तो कोलिक का अगाउंट अस्जौन अउस्पेंट हुआ और चार शे महीने बाद उन लोग का भी कॉंपनी का इसमें इनकी रीच इतनी थी कि ये आक्चुल में इन परसन किसी को ढूंड पाए जो उनके ये सस्पेंशन में उनकी हेल्प कर पाए बट अनफॉर्चुनेटली आड प्रेजेंट सिच्वेशन ऐसी है कि मोस्ट आफ इंक्लूडिंग मी और काफी सारे आप जैसे लोग हम लोग इन परसन नहीं रीच कर सकते हैं किसी भी गूगल एंप्लॉई को किसी से बात नहीं कर सकते हैं आहीं हमारी इतनी रीच है नहीं हमार पावर है कि हम लोग किसी गूगल इंपलॉई से बात कर सके या अपना मेसेज आगे फ्रवड कर सके कि हमारा जो अकाउंट है उसको गलत रीजेंश की वज़े से उसको नचस्पेंट किया गया है means without any fault उस account को terminate किया गया है so we don't have that power right now at present Google का यही system है so हम जरूरी नहीं है कि हम भी वैसे ही लखी रहे हैं जरूरी नहीं है कि हमारे पास भी वही रीच रहे हैं तो हमें थोड़ा सा प्रेवेंटिव मेजर लेके चलना पड़ेगा I think so so यही मेरा मेसेज है कि be safe and don't put all your efforts onto just one platform diversify it क्योंकि यही आपके पास एक option है अगर आपको safe रहना है so आज के इस वीडियो के लिए अगर आपको वैलियो मिली हो तो थम दब दे दीजेगा चैनल को subscribe कर लीजेगा और हम लोग मिलें कि अगले वीडियो में so until next time goodbye and keep learning